तीजस्टी प्रकास पर भड़के सलमान खान जयां सलमान खान इस बूरे हबते लाइम लाइट में रही तीजस्टी प्रकास पर नाराजगी जाहिर करते हुए दिखाई देने वाले हैं समिता सिटी पर गंभी आरोप लगाना, बॉइफरेंड करन कुंदरा पर शक, टास्क में प्रतीक सहचपाल के साथ एग्रेसिव हो जाना और चैनल के खिलाफ बोलने पर सलमान खान आचिजस्टी का बैंड बजाते हुए दिखाई देंगे बिग बॉस पंदरा में एक बाफिर से विकेंड के वार पर सलमान खान घर में गरजते हुए दिखाई देंगे सलमान इस पूरे हफते लाइम लैट में रही तिजस्टी प्रकास पर नराजगी जाहिर करते हुए दिखाई देने वाले हैं शम्ता सिटी पर गंभी आरोप लगाना, बॉइफेट करन कुंदरा पर शक, टास्क में प्रतीक सहच पाल के साथ अग्रेसिव हो जाना और चैनल के खिलाफ बोलने पर सलमान आज ते जस्टी का बैंड बजा सकते हैं बिग बॉस के अपकमिंग एपिसोड का प्रोमो हाल ही में चैनल के तरफ से शेर किया गया है प्रोमो के मताबिक सलमान खान ते जस्टी प्रकास से कहते हैं कि वो इस चैनल को कोश रही हैं से पता चलता है कि वो बेवफा हैं उन्होंने कहा जिस थाली में खाते हैं हम में से कोई छेद करते हैं दरसल ते जस्टी ने चैनल पर समिधा से ट्रीपरती पच्छपाती होने का आरोप लगाया था सलमान उसे कहते हैं कि क्यों से बैठी काट खेल लए हो जिसका जवाब में तेजस्टी ने गुस्टे में कहा था कि उन्हें किसी सानबोती नहीं चाहिए सलमान खान ने उन्हें ये कैकर चुप करने के लिए कहा कि चुप रहो तेजस्टी सल्मान खान यहीं नहीं रुके और आंगे तेज़सी कहा कि अपने बॉइफेंड करन कुंदरा का भी सम्मान नहीं करती है वहीं घर के अंदर एक आपकात कालीन स्क्रीनिंग टेस्ट चलाया जाता है जबकि प्रद्योगी पूछते हैं कि क्या यह कुछ गंभीर है लिकेंड का वार में गौहर खान भी घर के अंदर इस्पेसल गेस्ट के तौर पर ना जाराएंगी वह एक टास्क करेंगी जिसें प्रद्योगी को रंगी के उंसार पोडियम पर खड़ा किया जाएगा तेजस्वी प्रगास निसांद के साथ खड़ा हो जाता है और गौहर के सामने उनसे जगड़ा करने लगता है गौहर निसांद को चुप रहने के लिए कहती है लेकिन वह जारी रहता है और तेजस्वी उसे कहती है कि अपनी कोई पहचान नहीं है और उन्हें चुप रहना चाहिए क्योंकि गौहर भी यही चाहती है शोगा ये प्रूमू देखने के बाद साफ है कि सनिवार के मिशोड में सल्मान खान का तगड़ा वार होने वाला है सल्मान खान की इन सवालों पर तजस्ती विकेंड का वार में खुद को कैसे सही साबित करती है A&P टाइम्स की रिपोर्ट